तो गाइस आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि मेरी वीडियोस पर आकर कमेंट करते हैं और ये कमेंट्स मुझे रेगुलरली मिलते रहते हैं। आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों का सवाल ये होता है कि भाई मैं अपने Arduino ESP32 या फिर ESP8266 board से एग्जिस्टिंग code को कैसे डिलीट करूं। एग्जिस्टिंग code कहने का मतलब ये है कि आप लोगों का कोई सा भी बोर्ड हो गया, चाहे आप कोई सा भी बोर्ड यूज़ कर रहे हैं अपने प्रोजेक्ट्स के लिए, तो उसमें आप लोग जो code अपलोड कर चुके हैं, जो कि आपका बोर्ड उस code को रन कर रहा है अभी, उस code को हम लोग कैसे डिलीट करें। ये सवाल आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों ने मुझे टाइम टू टाइम पूछ रखा है। तो आज की video में मैं आप लोगों को इसी स्टेप्स को बताने वाला हूं कि आप लोग इन सारे बोर्ड्स के अंदर से एग्जिस्टिंग code को कैसे डिलीट करेंगे जो कि उस बोर्ड के अंदर रन हो रहा है। बेसिकली हमारे Arduino बोर्ड या फिर किसी भी डेवलपमेंट बोर्ड से code को डिलीट करने के पांच रीजंस हो सकते हैं, जिसमें से सबसे पहला है स्पेस मैनेजमेंट। अगर Arduino बोर्ड के मेमोरी में नया code अपलोड करना है और पुराना code स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है तो पुराने code को डिलीट करके स्पेस फ्री हो सकता है। दूसरा है सिक्योरिटी। अगर आप अपने code को सिक्योर रखना चाहते हैं और बोर्ड को किसी और के यूज में जाने से बचाना चाहते हैं तो फिर आप लोग अपने code को डिलीट कर सकते हैं। और थर्ड है clean slate. कभी कभी पुराने code को डिलीट करके clean slate पर स्टार्ट करना चाहते हैं, स्पेशली अगर कोई नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करना हो। फोर्थ नंबर है टेस्टिंग। टेस्टिंग के लिए पुराने code को डिलीट करके नए code को अपलोड कर सकते हैं ताकि नए फंक्शनैलिटी को टेस्ट कर सकें। और पांचवा हो सकता है कि आपका कुछ पर्सनल रीजन हो जिसकी वजह से आप लोग code को डिलीट करना चाहते हैं। अब प्रॉब्लम कुछ भी हो सकता है, वो आप लोग बेटर जानते हो, लेकिन मेरा काम यह है कि आज की video में मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि आप लोग अपने पर्टिकुलर बोर्ड से code को कैसे डिलीट करेंगे। अब सॉल्यूशन बताने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज यहाँ पर बताना चाहूंगा। आप लोग किसी भी बोर्ड को प्रोग्राम करने जा रहे हो या फिर बोर्ड में से किसी भी code को अपलोड करना है या फिर डिलीट करना है, वो सारे काम आप लोग, अगर आप लोगों के पास लैपटॉप है, कंप्यूटर है या फिर स्मार्टफोन है, आप लोग किसी से भी कर सकते हो। लेकिन मेरी जो ऑडियंस है यूट्यूब पर, आप लोगों में से काफी सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास लैपटॉप नहीं है, इसलिए मैं आज की video में अपने लैपटॉप का ना यूज करके अपने स्मार्टफोन से ही आप लोगों को सारी बातें समझाऊंगा। तो अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि भाई मेरे पास लैपटॉप है मैं कैसे करूंगा, तो गाइस आप लोगों को बताना चाहूंगा कि ये जो स्टेप्स है काफ़ी ज़्यादा सिंपल है। तो अगर आप लोग लैपटॉप यूज़र हैं तो आप लोगों को पता होगा, जैसे ही आप लोग अपने IDE को ओपन करते हो, यानी कि Arduino IDE को ओपन करते हो, अब चाहे मैक हो या फिर विंडोज़ हो, दोनों ही के होम स्क्रीन पर आप लोगों को एक छोटा सा code देखने को मिलता है, वाइड सेटअप और वाइड लूप। आप लोगों को कुछ नहीं करना है, आप लोगों को सिंपल सा बस यही स्टेप करना है कि आपको इसको कंपाइल करना है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को इसको कंपाइल करना है। अब आप लोग ये बात दिमाग में मत रखना आपने कि इसके अंदर तो कोई सा भी code लिखा हुआ नहीं है, फिर ये कैसे कंपाइल होगा। एक बार आप इसको कंपाइल करके देखो, उसके बाद फिर आप लोग जिस भी बोर्ड से अपने code को डिलीट करना चाहते हो, सिंपली सा उस वाले बोर्ड को आप लोग अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर से कनेक्ट करो और आप लोग इस वाले code को उस बोर्ड में अपलोड कर दो, आप लोगों का काम हो जाएगा। तो सिंपली मैं आप लोगों को इस video में स्मार्टफोन से ही ये सारे काम करके दिखाऊंगा। लैपटॉप वाले टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग भी बहुत ही आसानी से अपने बोर्ड से code को डिलीट कर सकते हो। अब बात करते हैं सॉल्यूशन नंबर वन की। तो सॉल्यूशन नंबर वन ये है कि आप लोगों को अपने IDE को ओपन करना है। अब IDE आप लोगों को जानते ही है, पॉपुलर IDE है Arduino IDE। आप लोगों को विंडोज़ या फिर मैक ओएस के लिए Arduino IDE देखने को मिलता है, जो कि आप लोग अपने मैक या फिर विंडोज़ लैपटॉप में डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन स्मार्टफोन के लिए आप लोगों को एंड्रॉइड साइड में एक एप्लीकेशन देखने के लिए मिलता है Arduino ड्रॉइड का। और मैं ये उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग इस video का थंबनेल देखकर आए हैं, आप लोगों ने अपने स्मार्टफोन के अंदर Arduino ड्रॉइड को डाउनलोड कर रखा होगा। और अगर आप लोगों को इस ऐप को डाउनलोड करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो मैंने इसके ऊपर एक डिटेल में video बना रखा है। अगर आप लोग उस video को देखना चाहते हैं तो ऊपर मैं आई बटन में दे दूंगा और नीचे कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप लोग कहीं से भी जाकर उस video को देख सकते हैं। बैक टू द टॉपिक, सबसे पहले हमें अपने आईडी को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप लोगों को अपने बोर्ड को सिलेक्ट करना है, जिस भी बोर्ड से अपने code को डिलीट करना चाहते हैं। तो थ्री डॉट में मैं सबसे पहले जाऊंगा और सेटिंग में जाने के बाद बोर्ड टाइप में जाऊंगा। बोर्ड टाइप में जाने के बाद और यहाँ पर मैं अपने बोर्ड को सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो जैसा है वैसे ही छोड़ देना है। अब यहाँ पर हम लोगों ने अपने बोर्ड को सिलेक्ट कर लिया है। अब फिर से थ्री डॉट के अंदर जाएंगे, स्केच के अंदर जाएंगे, स्केच के अंदर जाने के बाद एग्जाम्पल्स में जाएंगे, बेसिक के अंदर जाएंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल रहा है बेयर मिनिमम का, आप लोगों को इसको ओपन कर लेना है। अब ये जो ऑप्शन है ये कोई ऑप्शन नहीं है, ये आप लोगों का code है। आप लोगों के किसी भी बोर्ड से किसी भी code को डिलीट कर देगा। अब यहाँ से हमने अपने बोर्ड को सिलेक्ट कर लिया और code को ओपन कर लिया है। तो सिंपली से मैं इस code को कंपाइल करता हूँ। अब कंपाइलेशन होने में आप लोग जिस भी बोर्ड को यूज कर रहे हैं बोर्ड के अकॉर्डिंग आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि कंपाइल होने में टाइम लगता है। तो गाइस यहाँ से मेरा जो code है वो कंपाइल हो चुका है। अब मैं इस code को अपने बोर्ड में अपलोड कर दूंगा। अब इसी तरह से आपको भी करना है, अपने code को कंपाइल करना है। कंपाइल करने के बाद अपने फोन से बोर्ड को कनेक्ट कर लेना है या फिर लैपटॉप से कनेक्ट कर लेना है और अपलोड वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। बस इतना करना है। आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना है जब तक कि आप लोगों को अपलोडिंग डन का पॉपअप देखने को नहीं मिल जाए। उसके बाद फिर जैसे ही अपलोडिंग डन हो जाएगा आप लोगों के बोर्ड से code डिलीट हो जाएगा। अब गाइज यहाँ तक तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग ये जो code है इसको कैसे आप लोग एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनको ये वाला जो code है अपने आईडी के अंदर कहीं देखने को नहीं मिलेगा, शायद से ऐसा हो सकता है। तो इसके लिए आप लोगों को करना यह है कि आप लोग यहाँ पर जो code देख रहे हैं जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है वैसे ही आप लोग अपने आईडी को ओपन करेंगे और वहां पर आप लोगों को इस code को लिख लेना है। अगर आप लोगों को कोई सा भी एरर आ रहा है तो आप लोगों को मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में इस code को दे दूंगा, आप लोग वहां से भी जाकर इसको कॉपी कर सकते हैं। या फिर अगर आप लोगों को कॉपी करना है इस code को तो मेरा एक Whatsapp channel है, आप लोग वहां से जाकर मुझे फॉलो कर लें और उस चैनल पर मैं इस code को अपलोड कर दूंगा। सिंपली सा आप लोगों को उसको क्लिपबोर्ड में कॉपी करना है और अपने आईडी में पेस्ट करके कंपाइलेशन स्टार्ट करके आप लोगों को अपलोड डन कर देना है। तो I hope कि आप लोगों को video काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर गाइस video थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो आप लोग इस video को एक लाइक करके चैनल को मेरे subscribe कर सकते हैं। और अगर इस video से रिलेटेड कोई सा भी डाउट रह गया हो तो आप लोग मेरे कमेंट में आकर आप लोग मुझसे कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं या फिर मेरे Instagram पर आकर वहाँ से मुझे डीएम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।